और वहीं यूपी विधानसभा चुनाव के नजदीक आते ही सियासी सरगर्मियां तेज हो गई है। वहीं शिवपाल यादव ने कहा है कि अगर akhilesh yadav सम्मान के साथ उनके कार्यकर्ताओं को टिकट देंगे तो वो गठबंधन करने को तैयार हैं। और इसी मुद्दे को लेकर हमारी संवाददाता ममता चतुर्वेदी ने सपा से राज्यसभा सांसद सुखराम सिंह यादव से खास बातचीत की है।
जैसे जैसे विधानसभा चुनाव नजदीक आ रहा है वैसे वैसे सियासी सरगर्मियां भी तेज हो गई हैं। इस पर बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं samajwadi party से राज्यसभा सांसद सुखराम सिंह यादव जी। अगर यूपी की बात करें, जिस तरीके से सियासत तेज हो गई है, शिवपाल सिंह यादव ने भी कहा है कि akhilesh yadav अगर सम्मान पूर्वक उनके लोगों को टिकट देंगे तो वो गठबंधन करने को तैयार हैं। क्या आपको लगता है कि अगर चाचा भतीजे एक साथ आएंगे तो भारतीय जनता पार्टी के लिए मुश्किल होगा यूपी का रास्ता?
बिल्कुल आप सही कह रही हैं कि यदि चाचा भतीजे एक साथ आ जाएंगे तो samajwadi party का आधार पहले जो पहले से था उसमें और बढ़ोतरी हो जाएगी और bjp के लिए बड़ी मुश्किल होगी हमसे टक्कर लेना। samajwadi party नंबर एक पर आगे जाएगी।
तो ऐसे में क्या आपको लगता है कि अब वक्त आ चुका है कि सब, samajwadi party और शिवपाल जी को एक साथ हो जाना चाहिए?
समय की मांग यही है कि दोनों लोगों को जो पहले एक है, एक परिवार है, एक, एक दल रहा है, एक विचारधारा रही है। लोहिया जी को शिवपाल सिंह मानते हैं, लोहिया जी को अखिलेश जी मानते हैं, चौधरी चरण सिंह को अखिलेश जी मानते हैं, चौधरी चरण सिंह शिवपाल सिंह मानते हैं, नेताजी उनके पिताजी हैं, उनके भाई हैं। ऐसी विचारधारा जब है, एक दूसरे का सामंजस्य है, तो उसमें देर नहीं करनी चाहिए, तुरंत एक होना चाहिए ताकि भारतीय जनता पार्टी को डटकर मुकाबला किया जा सके।
मायावती ने भी एक बड़ा बयान दिया है, खासतौर पे samajwadi party को लेकर कहा जा सकता है, क्योंकि उन्होंने कहा है कि सपा और भाजपा दोनों ही चुनाव में हिंदू मुसलमान करने पर लगी हुई है।
देखिए, ये तो राजनीतिक दल के लोग अपने अनुसार बात करते हैं। samajwadi party गांव गरीब किसान की बात करती रही है, गांव गरीब के बारे में चर्चा करती रही है, गांव गरीब का काम करती रही, उनके उत्थान की बात करती रही। samajwadi party का जाति समीकरण से कोई मतलब नहीं। samajwadi party अल्पसंख्यकों की बात करती है, लेकिन बैकवर्ड को भी साथ लेकर चलती है, दलित को साथ लेकर चलती है। अल्पसंख्यक और बैकवर्ड दलित मिलाकर ही काम samajwadi party करती रही है।
मायावती ने यह भी कहा है कि योगी जी की तरह मेरा भी कोई परिवार नहीं है, समाज ही मेरा परिवार है। उनके इस बयान को आप कैसे देखते हैं?
राजनीतिक बयान है, इसमें मैं समझता हूँ कि योगी जी में, मायावती जी में ये अपना कोई समानता नहीं है। उनकी, उनका कार्य तरीका का तरीका अलग है, इनका अलग है, दोनों समानता नहीं है। लेकिन यदि, यदि मायावती जी कहती हैं कि हम योगी जी के हैं तो संन्यास लेना पड़ेगा, एक काम उनको ये भी करना पड़ेगा।
वक्त देने के लिए शुक्रिया। कैमरा पर्सन सुमित के साथ ममता चतुर्वेदी, Jantantra tv, दिल्ली।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.
Download the Jantantra TV app, available on Google Play and App Store. Download it now.